हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आपने मुझे पहचाना? दोस्तों मैं हूं रॉकी और दोस्तों ये हैं हमारे कक्का जी, जो हमेशा कुछ ना कुछ पूछते ही रहते हैं।
हेलो दोस्तों, बबुआ क्या तुम जानते हो कि divide kaise krte hain और ये division क्या होता है? बबुआ थोड़ा बताओ तो हमें।
अरे कक्का जी देखिए मैं आपको समझाता हूँ। अच्छा कक्का जी, आप ज़रा ये तो बताइए कि आप काम क्या करते हैं?
अरे बेटा हम तो दूध बेचते हैं।
अच्छा दादा जी, जैसे आपके पास दस लीटर मिल्क है और आपको इसे दो लोगों को देना है, दोनों को आपको बराबर बराबर मिल्क देना है, तो आप उन्हें कितना मिल्क देंगे?
अरे बेटा हम तो दोनों को पाँच पाँच लीटर दूध दे देंगे।
बस दादा जी, इसे ही तो division या divide कहते हैं।
अरे ये तो बहुत आसान है।
हाँ कक्का जी, तो आपको क्या करना है, बस इसे करने का कुछ तरीका सीखना है, क्योंकि अभी तो ये बहुत ही कम था, पर जब नंबर बड़े हो जाते हैं तो हमें इसे divide करने में दिक्कत आती है।
अच्छा ये बात है, तो थोड़ा समझाओ हमें कि भाई क्या प्रोसेस होता है, कैसे divide करते हैं।
अच्छा, मैं अगर आपसे एक क्वेश्चन और पूछूं कि आपके पास 256 लीटर मिल्क है और आपको इसे चार लोगों को इक्वल इक्वल देना है, तो आप इसे कैसे देंगे?
अरे ये तो बहुत ही कठिन लग रहा है मुझे, इसको कैसे करेंगे?
हाँ कक्का जी, इसके लिए ही तो हम यूज़ करते हैं division और divide. तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको 256 लिख लेना है। उस 256 के बाद हम यहाँ पे लिख लेंगे 4, ठीक। अब हम सबसे राइट हैंड साइड से शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला नंबर आता है 2 का, तो क्या हम 2 को 4 से divide कर सकते हैं?
अरे बेटा पर टू तो फोर से छोटा है।
हाँ कक्का जी, इसलिए हम 2 को 4 से divide नहीं कर सकते।
अच्छा तो फिर आप क्या करेंगे?
अब हम आगे बढ़ जाएंगे दद्दा जी। अब हम 2 के साथ साथ में 5 को भी ले लेंगे, तो ये हो गया 25।
अच्छा ऐसे करते हैं क्या?
हाँ कक्का जी, अब आपको ये देखना है कि क्या 4 की टेबल में 25 आता है कि नहीं आता।
अरे बेटा हमने पूरी टेबल गिन ली पर इसमें कहीं पे भी ट्वेंटी फाइव नहीं आ रहा।
हाँ दद्दा जी, तो 4 की टेबल में 25 नहीं आता, तो आप ये बताइए कि 25 से कम क्या आएगा?
अरे बेटा ट्वेंटी फाइव से कम तो होता है फोर इंटू सिक्स ट्वेंटी फोर।
हाँ दादा जी, आपसे तो सब कुछ बनने लगा। तो 4 इंटू सिक्स कितना होगा? 24, जो कि 25 से हल्का सा कम है।
अब हम यहाँ पे लिख देंगे फोर, ऊपर लिख देंगे हम सिक्स और यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी फोर। क्यों? क्योंकि फोर सिक्स कितना होता है? Twenty four. अब देखिए, अब हम यहाँ पे इसको माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फोर जाएंगे तो क्या बचेगा? वन बचेगा, उसे हम नीचे लिख देंगे।
अरे वाह बेटा, अब क्या करोगे इसके बाद?
अब कुछ नहीं कक्का जी, अब हम इस सिक्स को ऊपर से नीचे ले आएंगे। ये जो सिक्स बेचारा अकेला है ये नीचे आ जाएगा।
अच्छा, अब?
अब क्या, अब फिर से वही चीज़ करनी है कक्का जी। अब फिर से फोर की टेबल में देखिए कि क्या सिक्सटीन आता है कि नहीं आता।
हाँ बेटा, फोर की टेबल में सिक्सटीन तो आता है। जब हम फोर इंटू फोर करते हैं तो सिक्सटीन आता है।
तो कक्का जी, अगर आपके पास 256 लीटर मिल्क है और आपको उसे चार लोगों को इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करना है तो हर एक को 64 64 लीटर मिल्क देना पड़ेगा।
अरे वाह बेटा, तुम तो बहुत ही इंटेलिजेंट हो, तुमने हमें सब समझा दिया।
दोस्तों, आप भी ये क्वेश्चन जरूर करिएगा। बाय बाय दोस्तों।
बाय बाय दोस्तों।